Hey welcome back to your subscriber it's ka production and आज की वीडियो पर मैं दिखाने वाला हूँ अभी जो आपने प्रीव्यू में इंट्रो देखा उसे हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं kinemaster के अंदर। मींस आज हम cinematic intro making करने वाले या फिर यू बोलो एडिटिंग करने वाले। बहुत ही ईजी ट्यूटोरियल होने वाला है क्योंकि मैंने हर एक स्टेप को डिटेल में बताया और बहुत आसान भी है, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना एंड अब वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले kinemaster को ओपन करना है एंड यहाँ पे क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है। Then उसके बाद सिक्सटीन इस टू नाइन रेशियो को सेलेक्ट करना है, क्रिएट पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे हमें सिंपली सा इमेज एसेस्ट पे आना होगा। कोई भी इमेज आप यहाँ से पिक कर सकते हो। सो वाइट को मैं पिक करता हूँ, कट पे क्लिक करना है एंड ये इमेज का जो ड्यूरेशन है उसे हमें थोड़ा इंक्रीज करना होगा, बट कितना इंक्रीज करना है वो हमें पता नहीं है, वो हमें पता तब चलेगा जब यहाँ पे हम टेम्पलेट वीडियो ऐड करेंगे। Okay, so template video add करने के लिए लेयर पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है एंड एक वीडियो यहाँ पे इंपोर्ट करना है जिसका लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप इजीली डाउनलोड करके यहाँ पे आप इंपोर्ट कर सकते हो। कॉपीराइटेड फ्री है, मीन्स आपको कॉपीराइट स्ट्राइक ये सब आने की कोई चांसेज है ही नहीं, ठीक है। तो जस्ट इस टेम्पलेट को यहाँ पे आपको इंपोर्ट कर लेना है। फिल स्क्रीन में जस्ट इसे आपको एडजस्ट करना होगा। सो उसके लिए जस्ट यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको एक फिल स्क्रीन का मिलता है स्प्लिट स्क्रीन, इस पे आप आना एंड सेकेंड वाले को सेलेक्ट करना, ये पूरा स्क्रीन में फिल हो जाएगा, ठीक है। Then back करना है एंड उसके बाद जस्ट यहाँ पे आपको क्रोमा की पे आना है एंड इसे कर देना है इनेबल, ठीक है। अभी फिलहाल हम इसे इनेबल करके रखते हैं। Then उसके बाद ये जो मीन्स वाइट वाला आपको दिख रहा है जस्ट इसे आपको पकड़ के लेके आ जाना है पूरा लास्ट तक, जहाँ तक मीन्स आपका टेम्पलेट होगा, ठीक है। तो जहाँ तक हमारा टेम्पलेट है उतना दूर तक हमें जस्ट इसे लेके आना होगा। Then यहाँ पे आपको सिंपली सा क्रोमा की पे आना है एंड इसे थोड़ा सा हमें एडजस्ट करना होगा क्योंकि ये अदर पार्ट को भी मीन्स यहाँ से देख सकते हो थोड़ा कट what कर दे रहा है। हमें सिर्फ लोगो वाला पार्ट में चाहिए कि ये हट जाए, ठीक है, ग्रीन स्क्रीन। सो उसे रिमूव करने के लिए जस्ट यहाँ पे आपको पैरामीटर्स को थोड़ा सेट करना होगा। तो आपको यहाँ पे जस्ट इन दोनों को आप जितना नियरर रखते हो उतना ज़्यादा सही रहेगा। सो डेट्स वाई मैं एक को फिफ्टी फोर्टी फाइव एंड एक को फोर्टी सेवन रख रहा हूँ एंड कर देना है डन, ठीक है। इतना कर लेने के बाद यहाँ पे हमारा जो बेसिक सा स्टेप्स था वो सारा कंप्लीट हो चुका है। Then simply से यहाँ पे हमें अपने लोगो को ऐड करना है एंड हमारा क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। सो लेयर पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको अपना लोगो ऐड करना होगा। सो लोगो जिस भी फाइल या फिर फोल्डर में होगा उस फोल्डर को आपको सेलेक्ट करना। Then अपना लोगो को आपको पिक करना है। लोगो पिक करने के बाद अगर आपका लोगो भी मेरे तरह है इस तरीके से रेक्टेंगल में, then यहाँ पे आना आपको क्रॉपिंग में एंड इसे करना इनेबल एंड शेप में आके जस्ट यहाँ से इसे सर्कल को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये सर्कल में कन्वर्ट हो गया।
अगर सर्कल में है देन बहुत अच्छा, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। देन उसके बाद इसका जो ड्यूरेशन है उसे पूरा वीडियो के लास्ट तक आप कर सकते हो, अदरवाइज इसे आप जस्ट लास्ट में ला के ऐड कर देना, वो भी काम आप कर सकते हो, ठीक है। बट यहाँ से इसे कट कर देना क्योंकि वीडियो के ज़्यादा नहीं रखना है बाहर हमें। देन उसके बाद इसे करना है यहाँ पे एडजस्ट। ये जो व्हाइट वाला पेज दिख रहा है जस्ट इसमें आपको इसे कम्प्लीटली फिल करना होगा, ठीक है। तो कम्प्लीटली हम यहाँ पे इसे फिल करते हैं और इसे ज़्यादा ना भी हो तो ज़्यादा सही रहेगा। देख सकते हो यहाँ पे कम्प्लीटली हमारा फिल हो गया है, ठीक है। देन उसके बाद इस पर आपको टैप टैप करना है, मीन्स लोगो पे थ्री डॉट पे टैप करना है एंड इसे सेंड टू बैक कर देना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे ये लोगो ऐड हो गया। थोड़ा सा हमें इसे इधर एडजस्ट करने की रिक्वायरमेंट है, सो हम यहाँ पे इसे एडजस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा लोगो परफेक्टली ऐड हो गया। जस्ट उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे आपको थोड़ा सा आना होगा एंड जहाँ से आपका लोगो आ रहा है, ठीक है, जैसे कि यहाँ से हमारा लोगो आना स्टार्ट हो रहा है तो आपको सिंपली से क्या करना है, लेयर पे क्लिक करना है, टेक्स्ट पे क्लिक करना है एंड अपना चैनल का जो नेम होगा जस्ट उसे आपको यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम अपना का प्रोडक्शन लिखते हैं एंड देन उसके बाद इस पर आपको एक एनिमेशन भी ऐड करना होगा। सो एनिमेशन ऐड करने के लिए हम यहाँ पे इन एनिमेशन पे आना है एंड देन उसके बाद यहाँ पे आप चाहो तो जस्ट आप लेटर बाय लेटर को यूज़ कर सकते हो, काफ़ी सही रहेगा, ठीक है। बट अगर आप वाइप राइट यूज़ करते हो देन ये भी सही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप मीन्स देख लेना कौन सा आपको अच्छा लगता है, आपको अच्छा लगना चाहिए, ठीक है। काफ़ी सारे इफेक्ट हैं, जो अच्छा लगे उसे आप यूज कर सकते हो। इंटर स्लाइड अप मैं इसे यहाँ यूज कर रहा हूँ, ये भी सही है एंड लेटर बाय लेटर दोनों सही इफेक्ट है, तो दोनों में से किसी एक को कर लेना। देन फॉन्ट पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको कोई सा भी एक अच्छा सा फॉन्ट आप सेलेक्ट कर सकते हो। अगर यहाँ अच्छा ना लगे देन एस एस स्टोर पे आप आना। एस एस स्टोर पे आने के बाद यहाँ पे एक हैंड राइटिंग एंड एक डिस्प्ले, इन दोनों में मीन्स काफ़ी सही वाले आपको फॉन्ट मिल जाते हैं। तो जो फॉन्ट आपको अच्छा लगे जस्ट उस पर आपको टैप करना, डाउनलोड पे क्लिक करना एंड ये डाउनलोड हो जाएगा। देन बैक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो ये आपका फॉन्ट आ गया। सेलेक्ट करके डन पे क्लिक करना है, ये आपका फॉन्ट आ जाएगा, ठीक है। बट मुझे ये सब नहीं अच्छा लगता है, मीन्स मैं जो ये नॉर्मल से फॉन्ट होते हैं ना वो मुझे काफ़ी सही लगता है, ये रोबोटो वाला। तो मैं जस्ट इसे सेलेक्ट करता हूँ एंड डन पे क्लिक करते हैं। देन उसके बाद जस्ट यहाँ पे इसे लाके नीचे में आपको अच्छा से एडजस्ट कर देना होगा। तो हमने इसे एडजस्ट किया एंड देन उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो इंट्रो है वो परफेक्टली क्रिएट हो चुका है, ठीक है। तो इसका जो ड्यूरेशन है उसे आपको पूरा लास्ट तक कर देना होगा। सो हम इसे लास्ट तक करते हैं। देन उसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है, वीडियो पे क्लिक करना है एंड वीडियो फेड आउट को जस्ट इनेबल करना है, ठीक है। और इसका जो टाइमिंग होगा जस्ट उसे आप टू सेकेंड रहने दे सकते हो, कोई बात नहीं है, तो टू सेकेंड हम रहने देते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो इंट्रो है वो क्रिएट हो चुका है। तो इसे मैं एक बार फाइनली प्ले करके दिखाता हूँ। देन आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो हमारा इंट्रो है वो परफेक्टली क्रिएट हो चुका है, ठीक है।
ओके, तो इस तरीके से जस्ट आप अपने इंट्रो को क्रिएट कर लेना। इंट्रो क्रिएट हो जाने के बाद यहाँ पे सिंपली से आपको एक्सपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करना है एंड इसे एक्सपोर्ट कर लेना है, ठीक है। एंड यार देखो टेक्स्ट जो है ना वो काफ़ी मायने रखता है, ठीक है। तो इसका फॉन्ट आप अच्छा वाला सेलेक्ट करना। एंड यहाँ पे आप टेक्स्ट ऑप्शन पे आके अगर आपको लगे कि आपका जो टेक्स्ट है वो बहुत सटा सटा है तो कैरेक्टर को जस्ट आप इस तरीके से कर देना, ठीक है। तो काफ़ी सिनेमैटिक लुक मीन्स इस तरीके से लगता है देखने में। Then उसके बाद आप इसे एक्सपोर्ट कर सकते हो, सही लगेगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।